इस वीडियो में हम Spring class 4 workbook day 32 की वर्कशीट का सॉल्यूशन देखेंगे। ये आपका जो वेकअप पोएम है उस पर ही आधारित वर्कशीट है। सबसे पहले आपको यहाँ पर क्या करना है, read aloud the sentences given below. यहाँ पर आपको जो सेंटेंस दे रखे हैं उन्हें जोर से पढ़ना है। I play football, मैं फुटबॉल खेलता हूँ। आई ईट फूड, मैं खाना खाता हूँ। We sing a song, हम एक गीत गाते हैं। You take a bath, तुम नहाते हो। I read books, मैं किताबें पढ़ती हूँ। अब देखते हैं हम अपने पहले क्वेश्चन को। Write the words having similar sound from the poem. अब इस पोएम से उन शब्दों को लिखना है जिनकी आवाज़ इनके जैसी है, जैसे red, bed, some, come, dear, here, hate, late. ये शब्द आपकी पोएम में आए हैं तो इन शब्दों को आप अपनी पोएम से देख करके लिखेंगे। हमने आपके लिए लिख दिए हैं, आप अपनी वर्कबुक में ऐसे ही भर लेना। अब देखते हैं हम अपने इस सेकंड क्वेश्चन को। Make sentences with the words given below, one has been done for you. अब आपको क्या करना है, यहाँ पर इन सेंटेंसेस को इन शब्दों की हेल्प से बनाना है। एक इन्होंने करके दिखाया है, I play football, you play football, we play football. अब देखते हैं हम इस सेंटेंस को, ईट, इसको देखते हैं, आई ईट। अब मान लीजिए आइसक्रीम, ये लड़की खाना खा रही है या मान लीजिए ये आइसक्रीम खा रही है, तो आप इसमें ये लिख सकते हैं I eat ice cream, you eat ice cream, we eat ice cream. यहाँ पर आप ये भी लिख सकते हैं आई ईट फूड, आप यहाँ पर फूड भी लिख सकते हैं। आप फूड लिख दीजिए, I eat food, you eat food, we eat food, यहाँ पर ये भी लिखा जा सकता है। अब देखते हैं हम इस शब्द को, सिंग। सिंग का मतलब होता है गाना, और अभी जो ऊपर हमने शब्द पढ़ा है ईट, ईट का मतलब क्या होता है, खाना। सिंग, आई सिंग सॉन्ग, मैं गीत गाती हूँ। You sing song, तुम गीत गाते हो। We sing song, हम गीत गाते हैं। अब इसको देखिए, रीड, रीड मतलब होता है पढ़ना। I read books, मैं किताबें पढ़ती हूँ। You read books, तुम किताबें पढ़ते हो। We read books, हम किताबें पढ़ते हैं। तो इस तरह से इस वीडियो में हमने डे 32 की वर्कशीट का सॉल्यूशन देखा है। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।